हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अरे इतनी रात में या अदमी अंदर कैसे आ गया कौन है बाहरा आओ कहां चला गया है हम हां कूल कि मुंबई के एक पोश इलाके में हत्या की खबर में पूरे शहर को दहला दिया है सवाल यह है कि क्या हम अपने ही शहर में सुरक्षित हैं आपको इंफर्मेशन कब मिलें सुभा साड़े चार बजे अजीब बादे से वाच्मेन ने वह लाज देके सुभा साड़े चार बजे और हमें तुरंट कॉल किया और इन मीडिया वालों को भी खबर मिली है सुभा साड़े चार बजे समझ वनियाता साड़े चार बजे कौन इंफर्मेशन दे सकता है सर सुनिये प्लीज प्लीज अब दूर खरे हो जाएए दूर जाएए देखिये आप लोगां के डिस्टर्बेंस की वज़े से यहां के एविडेंस खतम हो सकते है प्लीज समझते हैं ना अब अपना काम ही कर रहे हैं एक आदमी की मौट से संसीनी फैला के अपने की यारपी को बढ़ाना काम कहती हैं चुपचाप जाएए यहां से और हमें अपना काम करने दीजिए सर गुस्तोवली सर पताईए सर प्लीज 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 ना और बॉड़ी भी आसपस कही नजर नहीं आ लिए बस इसके आँखों की नमी ये बताती है कि इसकी हर्त्या हुए ज्यादा वक्त दही हुआ है कुछी गंटे बेते हैं और इसका घाव भी बहुत ताजा है लगता है किसी तेज धारदार चीज से काटा गया है जिसने भी ये खून किया है ना लगता है ये जो सिर है उसका बॉलिंग का जो बॉल होता है उसके जिसे इस्तमाल किया है और फिर ये सिर बॉल की तरह इसमें से बाहर आ गया है जिसने बॉल जाए नाम लिखा है अमर कुशल कॉन हो सकते ये लो अब फिर इनका नाम दोस्क्रिक्ली पार क्यों ये समझ में नहीं आ रहा सर के खूनी ने नाम क्यों लिखा है ये तो वो खुद के बारे में कोई सुराग देना चाहता है या हमें बठ़ाना चाहता है बिल्खुल वही है ये दया इसलिए तो नाम स्किट्लस में लिखे है और सर इस नाम के तो कई लोग हूँ ये शहर में यह बात तो कुनी भी जानता है, पुर्वी, मगर इसमें नाम लिखके उसने हमें एक चुनावती दिया है, पर वो यह नहीं जानता कि वो चाहे कितना भी शातिर क्यों नहीं हो, सी आईडी के हाथ उसके गर्दन तक पहुची जाएगी, सर डेड बोडी का सर तो यहा है, और फिर, मिसिंग परसंस ब्योरों ने जाकर यह पता लगाओ, किसी ने कोई गायव होने की रिपोर्ट दर्ज करवाई है, क्या? अमर और कुशल वाच्मेन ने उस खोनी को CCTV कैमरे में देखा था, और कंट्रोल ड्रोम से बॉलिंग आले तक पहुचने में उसे तीन से चार मिनिट लगा होगा, और तब तक खोनी वहाँ से निकल गया अमर मतलब खोनी ने भागने के लिए सामने का रास्ता ने लिया, सामने से तो वाच्मेन आ रहा था ना? हां, खुनी ने भागने के लिए, मतलब अंदर आने के लिए और बाहर जाने के लिए, ये पीछे का रास्ता चुना होगा, और यहां असपास कहीं CCTV कामरा भी नहीं है सर यानी, खुनी इस जगह से अच्छे तरह से वाकिफ था खुनी का कोई ना कोई कनेक्शन है इस बाॉलिंग अले के साथ, नहीं तो वो ये जगह क्यों चुनता नया, ये खुन के दिशान देखो खुनी यही से आया गया होगा, आगे चल के देखते हैं ये खुनी के साथ, इसकी पीट पर तीन गोनियों के निशान है मतलब पहले किसी ने इसे गोली से खतम किया और जब मर गया उसके बाद इसका गला काट करके मुंडी होग रख दे ये क्या है ब्रिफकेस? किसका हो सकता ही? बरने वाले का या मारने वाले का? शायद ये ब्रिफकेस ही हमें खुनी तक पहुचाएगा तोड़ना पड़ेगा इसे खुलने रहा क्या कनेक्शन है? एसे भी प्रद्यमन अच्छे ठीक है अब मेरी बात सुनो उन सभी लोगों को दरा प्यार से समझा देना और कह देना कि जब तक CID है उनकी जान को कोई कत्रा नहीं है हम उने कुछ नहीं होने देंगी ठीक है? और जितने भी आमर कुछल आये हैं उन सब से उनकी परसनल डिटेल्स ले ले लेड़ा ठीक है? या, थैंक्यू सार, आदया डेट बोड़ी मिल गई सेर सालों के साब वही पर है अब बोड़ी के पास ये प्रिपकेस मिला सार जिसमें ये इतने सारे डेट टिफिकेत लेकर यारमी कर क्या रहा था क्या वजे आप लोग शान्थ हो जाएंगे अब लोग शांत हो जाईंगे प्लिस मेरब आज वाट सुनिये वह वह मरी बऊस है क्या? प्लीज लेट उस काम आईये आप लोग कौन है सर, मेरा नाम यश है, और ये प्रीती, हम पुलिस के स्पेशल ब्रांच के लिए काम करते हैं, सुशान सर, हमारे बॉस थे, ये, ज़रा ये देखिये, उनके पॉडी के पास हमें ये डेथ सर्टिफिकेट्स मिले, क्या ये सारे सर्टिफिकेट्स तुमारे बॉस कही थे, सर, ह विटनेस की जान बचाने के लिए वो उन्हें नई आइडेंटिटी दिया करते थे, ऐसे लोगों की आइडेंटिटी जिनकी मौत कुछ सालों पहले हुई है, अच्छा दर एक बात बताईए, हमें यहां उन स्किटल्स बाद, दो नाम मिले हैं, अमर और कोशर, क्या आप ल दोनों नाम लेजर गैंके बहुती खतनार्क मेंबर्स को दिये गये थे, और उनका लूट पार्ट करने का तरीका भी बहुती आलग था पॉस, जा करें, बम फेकते हैं, गाड़ी को नस्दीक आने ते, अब फेक, जाओ करने पार्ट करने हैं, जाओ करने हैं, भाला ते, पार्ट करने हैं! कुणने हैं! सर ऐसे कई क्राइम्स किये इन लोगों ने लेकिन सर बहुत महिनों की कोशिशों के बाद इस गैंग का लीडर आनन पकड़ा गया केसे पकड़ा गया? कुशल और अमर की वज़े से सर वो दुना हमारे लिए सरकारी गवा बन गये थे और आनन को उमर कैद की सेजा हो गए यह तुम दोनों में अच्छा नहीं किया जेल की चार दिवारी मुझे तुम लोगों की जान लेने सो रोक नहीं सकते तुम लोग जहां छिप सकते हो छुपो मैं तुम्हें डूंडगारी रहूंगा छोड़ूंगा नहीं तुम दोनों को लेके जाए इसको तो आनन से इन दोनों को बचाने के लिए तुम लोगों ने इस अमर और कुशल को नहीं आइडेंटिटी दे दी जी सर मतलब कुशल और अमर उन दोनों के असली नाम नहीं हैं नहीं सर इसलिए सुशान सर ने डेट सेटिफिकेट्स निकाले थे ताकि उनको एक नई पहचान मिल सके लेकिन सर जैसे हमने डियूज देखी हमें पता चल गया था कि कुछ ना कुछ गड़बर जरूर है क्योंकि सुशान सर ने हमें पहले ही बता दिया था कि इन दोनों के नाम लीक हो सकते हैं तो आनंद फकड़ा किया आप अमर और कुशल के वज़े से और आनंद से बचाने के लिए सुशान्त ने अमर और कुशल को नई आइडेंटिटी दे दी इसलिए आनंद ने सुशान्त को खतम कर दिया सर वो स्टिटल्स जो वालिंग पीन होते न जिस पे नाम लिखा है कुशल और अमर इसका क्या मत्तब है और इस सवाल का जवाब तो आनंदी दे सकता है फ्रेडी हमें अमर और कुशल का पता चाहिए जी तुम परिशान मत हो रहे ना वह आज आएगा कुशल घर पे है जी नहीं आपको नहीं जी बिए मैं कुशल की पतनी प्रेना कुशल का है हमें कुछ ज़रूरी बात करने उससे है सर एक्चली हम लोग भी असरी डोन रहे है डोन रहे है क्या मतला शिलीं वो सुबा सेही कहाया पह जो नहीं गया भया आपको बात करनी आप इनके सामने कर सकतें ये लोग हमारे फैमिली मेंबर्स जैसे ही है दरसल कुशल एक लाइट बॉब गांग के लिए काम करता था गांग के पकड़े जाने के बाद कुशल सरकारी गवा बन गया और ग्रूप की लीडर आनन को सजा हो गया और फिर कुशल अलग-अलग आईटेटी की साथ जीने लगे हमेशा के कि उसे कोई पैचान गया है और उसकी जान को खत्रा है मुझे इस सब की बारे में कुछ भी नहीं पता है सार हमारी शादी को भी सेर दो ही साल हुए और कुशल ने मजे इस सब की बारे में कुछ भी नहीं बताया कब से गाया में बहुँ आज सुबह जब टीवी पर बॉलिंग एले में मर्डर की न्यूस देखी और इसनो खुद का नाम देखा तब से बहुत कपरा गया था और पर हड़ड़ी में वो कहीं चला किया अपने उसका फोन ट्राए नहीं किया वह अच्छिल सुबह से ही लगातार उसका फोन बंद आ रहा है और उसके लाओस की कोई ख़बर भी नहीं मिलिये आप लोगों किसी को भी कुषल के असली पहचान के बारे में कुछ नहीं मालू है आप लोग कल रात कहा थे? कल रात तो मैं अपने घर पर ही था और मैं मैं पूने गया वगा था बिजनेस मिटिंग के लिए और आप अप कहा थे? कुषल की साथ गर पर ही थी Sir, आप लोग कही हम लोग पर तो शक नहीं कर रहे हैं Sir, sir, देखिए, कल रात को जो मदर हुआ, उसके बारे में हम लोग कुछ नहीं जानते हैं Sir, हमें तो मधने वाले का नाम तक नहीं पता है तो आप लोग ने कुछल को गायाभों की खबर पॉलिस को खिदी कुशल को गाया बिज़ 20 गंटे भी नहींने हुए हमेने लगाता कि मामला इतना सीरयस हो जायगा कुशल किसी मुसीबत में मैं नहीं मागूमता सर प्लीज मरी पती को बचा लीचे प्लीज मैमुलो कुशल को लीजे प्लीज मेम बहुत परिशान थी और उस हाथसे के बाद तो बहुत खोई-खोई से रहते थी कौन सा हास्ता? दरसल बहुत दुख हुआ जानकर, हम लोग बॉड़ी लेने आये हैं कैसी बॉड़ी? क्या बख्वास आई है? क्या बोल रहो तुम? क्या हुआ? और कौन है ये लोग? मैडम, हम लोग मिस्टर जॉनी की बॉड़ी लेने आये हैं यहां कोई मिस्टर जॉनी नहीं रहते हैं आप गलत एड्रेस पे आये हैं आप शूर तो है मैडम? हम हन्रेट परसें शूर है आप प्लीज यहां से जाएए किसने बहजा तुमे? किसके लिए काम कर जो तुम? कुशल, समाहलो अपने आपको और आगे से दिखाई मत देना जोड़ा से! और उसके बाद मने कई बार कुशल से पूछने की कोशिश की लिकिन कुशल ने मुझे कुछ नहीं बताया बड़ी अजीब बात है सर कोई कुशल के घर पे जॉनी की बड़ी लेनी क्यो आएगा? बड़ी लेनी के लेनी वो कुशल को डराने आया था जरूर इसकुशल का असली नाम जॉनी है इसलिए उसन के बाद से वो बहुत परिशान था और ऐसा अजीब बरताब करने लगा क्या एडेंडिटी किसी को पता जल्दी है शायद इसी वात से वो परिशान था और और इस सुशान की मौत से पहले को इसके दिमाग से खेनने की कुशिश कर रहा था और सुशान की मौत के बाद से वो गायब है कहां गया होगा? उसकी सिंदगी खत्रे में है तो यह काम करो, यहां पर जितनी लोग है सर न्यूज में बॉलिंग एली में उनका नाम आने के बाद से वो लापता है सर नाई उनका कोई फोन लग रहा है और नाई सर उनकी कोई खबर है न्यूज देखने के बाद कुछ कहा था उन्होंने? सर वो काफी डरे हुए थे और कह रहे थे कि सुषान जी को उन्होंने मार डाला है, अब इनको भी नहीं छोड़ेंगे तो आप लोगों को अमार के बारे में सब कुछ पता है क्या? जी सर, सुषान सर को ऐसा लगता था आनन्द हम सब के जरिये, मंगेस भये तक पहुच जाएगा इसलिए उन्होंन पुरी फेमिली के इनकली आडिन्टिटी बनाते, ताकि उनकी आडिन्टिटी कभी सामने ना आसके? सर, मैंने उन्हें कहा था, कि आननन के किलाव सरकारी गवा बननने के लिए मुझे क्या पता था? कि हमें सब पच जाएएगे सर, सब मेरी ही गलती है, मेरी ही गलती है, सर लिए, समाली आपने आपको, लिए सर, उस दिन कही बात से, सब कुछ बदल गया था, सर अमर है वो कार्ट दे सकते हैं हम लो? सर, वो तो मैंने दो दिन पहले ही फेक दिया था अच्छा एक बात बताएगे आपनो करड़ाग खा थे आपका मतलब कहा है? आप हम पर शक कर रहे हैं आपको लगता है हमने मार आए सुषान जी को और हमने गायब के अपने खुट के जैट जी को ज़ए परिशान होने की जुरत नहीं है जो सवाल पूछा गया उसका जवाब तीजिए कहा थे आप लोग कल दाट सराम लोग तो सब कल दाट को घर पर ही थे आइसी ठीक है अमर के बारे में कुछ भी बता चले उसका कुछ फोन वोन आया तो हमें इंपॉर्म करियेगा ठीक है सर यह कुछल और अमर की दोनों की आइडेंटिटी कोई जान गया है दोनों के साथ लगबग एक जैसा ही आदसा हुआ है दोनों सरकारी गवाब ने और दोनों को डराने की कोशिश की गई और अब दोनों गायब है सर गायब है या गायब कर दिये गए क्योंकि सुषान की मौत के बाद पूनी के निशाने पर यही दोनों है इससे पहले कि देर हो जाए जल्दी से जल्दी ढूनना पड़ेगा इन लोगों को और यह फैमिली वालों पर भी नज़ा रखना पड़ेगा इनके कॉल रिकार्ट चेकरो देखो कितना सच बोल रहे हैं यह लोग अब जी इस अमर और खुशल के फोन का आकरी लोकेशन पता चलना चाहिए अब आनन के बारे में थोड़ा बहुत पता चाला है उसका इस केस से कोई लेना देना नहीं है अब अब यह तुम्हे कीस बता चला के अनन का इसके से कुछ लेना देना नहीं है सरो जेल आथॉरिटीज वो कहरे हैं कि काई दिनों से वो कोवा में है सर हास्पिलिन में हाँ सर वो काफी दिनों से प्रेन कैंसर से जूज रहा है सब उसकी अहलत बोत खराब है अधर यहानल ब्रेम कैंसर से जिंदेगी अर्मोत के बीच में जूल रहा है तो फिर अमर और कुछल के पीछे कुन पड़ा है तो सुछान को किस ने मारा रहा है सोचने वाली बात यह भी है कि कुछल और अमर की आइडेंटिटी के बारे में किसी को पता कैसे चला वही तो सब्सक्राइब कुछल और अमर के फैमिली के कॉल रेकॉर्ड और बागी के सारी डीटील चेक कर लिए सब्सक्राइब कुछ भी डाउटफुल तो नहीं देख रहा सब्सक्राइब कर दो नहीं दोनों का फोन और फोने से पहले उसकी आखरी लोकेशन यहां मतलब कुछल सांटा कुछ से इस तरफ बढ़ा और अमर गोरे गांसे तो दोनों एकी तरफ चारफ जा रहे थे यह कोई इतफ़ाक नहीं होसकता अभी यह कोई कोइंसिजन्स नहीं है पुछता है दोनों भी एक साथ हो कोई जोड़ा है को तब मंढ़ान के रहने के लिए उसक्ता है वोड़ सकता है जब लग नहीं जगेर इंटे अरत नहीं होड़ जोड़ टमें कर द參ख चुक्टर रहने के लिए ख Examples यह Sutana का plan B ou सकता है उनको भुला हो जब भी कोई ऐच और वहाँ पे सेफ रहें रादर कुई नहीं जगे है जहां पर अमर और कुशल को छुपने के लिए जगे दी थी अब सुशान तो नहीं रहा लेकिन उसके असिस्टेंट स्पेशल प्रांच के यश और प्रीती सुशान सर के मरने के बाद अब हमें बचाने वाला कोहीं नहीं बचा अब भागने के सिवाए हमारे पास और कोई रास्ता नहीं बहुत मुश्किल के गाड़ी है हमें शांति सी काम लेना होगा प्लिस की मदद लें क्या कुशल? नहीं, हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते क्या पता उन पर से भी कुछ लोग उन से मिले हो हम पज़ आएंगे हमें खुद ही कुछ करना होगा अचा क्या सुशान जी अपनी विटनेस की सेवटी के लिए किसी फास जगा का इस्तमाल करते थे मतलब कहीं छुपा के रखते हैं उनको सर जब तक विटनेस को नहीं पहचान नहीं मिल जाती थी तब तक हम उन्हें सेफ हाउज में रखते थे लेकिन आइडेंटिटी मिलने के बाद अगर ज़ुरत पढ़ती थी कुशल अमर अमर लगता है उनलोगों को हमारा पता चल गया है अब क्या होगा लैट आफ करस देते हैं चल निकलते हैं यहां से चल निकलते हैं यहां से अगर यह रसी अटा किसी को बान के रखा गया ते हैं आपे खून के लब्वे खसीतने का निशान है एक मिरिट एक मिरिट एक मिरिट कुषल और रीना की फोटा कुषल का फोन है मतला अमर और कुषल तोनो यहां पे थे हैं असलता हाता भाई के दौरान पोन यहां पे किर गया यह फिर जानबुच के छोड़ा हो ताकि उनके यहां होने का पता चले यह तेव पार समझ में ने आरी है कि हमारे यहां पॉंचने से पहले अमर और कुषल को कोई कैसे लेगी जा सकता है किसे को बंदक तो नहीं लगे थे कि हम लोग यहां पे आने वाले हैं गर ऐसा है तो तो खुनी उन दोनों को छोड़ेगा नहीं प्यार ऐसा लगता नहीं है कि कुछ तो है जो अमर और कुषल के पास है जो कुछ तो है जो चाहिए याश जी सर ये नहीं आइडेंटिटी देने से पहले कुशल और अमर ये गैंग में क्या काम करते थे सर कुशल एक इंजिनेर था जो लाइट बॉम बनाता था और अमर उसको पॉम बनाने में मदद करता था में लग लोटने में इस्तरा करते था जी सर अगर खूनी को इन दोनों कंधित के बार में पदा था ओ इंक कई अजिए पद दोियूर के बार में पता उगा तो हो सक्ता ये लाइट-बनाने की चकर में उंक्र बीशे बड़ा रशे यह और भी था इस ग्रांग में जो यह बॉम बनाना जानता? नई सर्थ वैसे यह जो बॉम बनाने के लिए जो इस्तमाल होता है वो कहा से लेते थे लोग कुछ मालू है? सर वो रमेश डाम के चैमिश से बॉम बनाने का समान लेते थे और वो पकड़ा भी गया था उसे दो साल की सजा भी होती तो अगर यह लोग उनका इस्तमाल बॉम बनाने के लिए करने वाले हैं तो इस रमेश से भी मिलेंगे? रमेश से मिलना होगा रमेश रमेश करी मेश रमेश रमेश रे यह रमेस रमेश रमेश रम More रमेश कि मर गये कि ने जबर्दत सी से वह केमिकल ले लिया होगा और केमिकल मिलने के बाद इसे जान से मार दिया चलो एक बात तो साफ है कि अमर और कुशल तुनों जिन्दा है और खुनी उनसे ये लाइट बॉम बनाने के फिराख में है इन लोग लगता है कि शेहर में कुछ बड़ा हाथा करने वाले है कोई बहुत बड़ी रॉबरी हो सकता है खुनी बहुत चालाक है ये क्या है नोट इस पर ये विलास एन लिखा हुआ है इसका क्या मतलब है विलास एन कोना हो माका मिलते ही अमर और कुशल ने रमिश की पॉकेट में ये नोट रग दिया होगा अगर हमें कुछ बताना चाहता है क्यों इससे है फिलास एन ये विलास एन नाम से कोई कोई विटनिस था क्या आप लोगों का इसकी आईडी बगएर आप लगों बदली हो नहीं तो अच्छा इसका कुछ तो कनेक्शन है शेहर में होने वाले हाथ से ऐसा क्या हो सकता है शर जाप सब्सक्रेश का इस नाम का ना कोई बैंक है ना कोई जूल्वरी स्टोर्ड ये लूग् पुट एन से बस छोटे मोटे स्टोर्स के लिए कोई इतना बड़ा रेस क्यों लेगा, बॉम क्यों बनाएगा यह विलास एन एसादु कर सरनेम तो नहीं है यार यह भी तो हो सकता है कि विलास एन का रॉबरी से कोई लेना देना हो इना कुछ औरी मतलब हो? आहिछ जो भी कुछ है यह जल्दी करना चाहिएं जल्दी सोचना चाहिएं एक बार तो श्याओ थो च्तश श्की रिए उसामाल गया तो जिंदा नहीं छोड़े का उन दोनोंको अगर सारनेम नहीं तो क्या हो सकता है से कि शैन 1Sकता जैर्श किसी आदमी यह बैंक का नाम न न हो जह अभिलास एन जीलास नगर रिलास नगर ना में है घ्लाश मत आख़ो पूरी पाँ यह मिल्म देटर अगम हो मुख को इस अभ्तों से अभी इसे सीट्टाई तो रोड पर कोई लेजर बॉंपा च्या इस्सावाल कर सता है। मसर्कर सर इसी सदग पर कोई हाथसा करने वाले हो हैंगे। तर एक काम परो, प्राफिक पुलिक से बता लगो क्या विलास नगर रोड कोई सी-सी-डी-डी कैमरा लगे हुए हैं क्या। तैंक्यू वेरी मज़ू सर, कंट्रोल लुग वालों का कहना कि विलास नगर के आसपास के कई रोड वी बी एपी सेक्योटी के वज़े से बंग कर दिये गए हैं। वी बी एपी सेक्योरिटी? किसकी सेक्योरिटी? सर, वो मशूर इंडेस्टिलिस्ट है ना, महेश अगरवान, वो शहर में है। और उसकी किसी फॉरण डेलिगेट के साथ मीटिंग है। इसकी वज़े से सारे रोड बं कर दिये गए हैं क्योंकि वो विलास नगर से हो के गुजरेगा, मीटिंग के लिए। महेश अगरवान इंडेस्टिलिस्ट के ये वीवीएटी सेक्यरिटी विलास नगर रोड पे है। सर, उसने कोदी मांगी थी, उसने प्रटेक्शन मांगी है क्योंकि उसे जान से मारने की दंकी मिल रही है। मतलब विजवार लेजर बॉम के निशानी पर है महेश अगरवान। अलो, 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 तुम चीन्तों मतलो बाबा, दील हम ही मिलेगी, रेंशन मतलो परेंशन, अलो, अ का है। कि तुटर यह तुटर एड़कार को एडरिह कार मुष्टर एडियृ झाल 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 आप लोग अच्छा वहा कि आप लोग आगे शर ये सब ये सब हमसे जबर्दस्ति करवा रहे थे अब तो हम सरकारी कवावी बन चुके सर्दी वहाँ सर्... सर् मैने मुझे कुछ ने बता है सर्दी मैंने सब पैसे बीडिए था सर्दी किसने दिये थे पैसे किसने दिये थे पैसे आपको वाले? एक्से, मैंन्में दोनोंका फ्रेंट्टू. आइए, आइए बार! सब प्लीस मेरे पत्ती को बचा लिचे, स्बीज को बचा लिचे, प्लीस नमुकु बचा लिचे, शकल से तु इतनी भोली लगती हो, लेकिन शातिर तो उससे भी कुछ जा रहा है, रेना जी, जियो किया तुम लोह निए सब, पटाफट अब बताओ, जल्दे बताती, दरसल, कुशल और मेरी शादी के बाद सही, कुशल बहुत डरा-डरा से रहने लगा उसका पीहवियर बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था मेरे कई बार पूछने के बाद, आखिर एक दिन कुशल ने मुझे इसके पास्ट के बारे में सब कुछ बता दिया रीना, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ बोलो ना दरसल, मैं एक लाइट बॉब्म गैंग के लिए काम करता था लाइट बॉब्म बनाने में एक्सपर्ट था, जिसके ज़री हम रूट पाट करते पर पकड़े कभी नहीं गया पर भीना, मैं सरकारी गवा बन चुका हूँ उस जुर्म की दुनिया को छोड़ दी है मैंने बड़ी मुश्किल से उस दंदल से भार निकलाओं अगर तुम सच में लाइप पर बनाना जालते हो तो हम कुछ भी कर सकते फिर हम गवी में क्यों जे रहें फिर तो हम बहुत कुछ कर सकते बहुत सारा पैसा कमा सकते यह तुम क्या कह रही हो रीना मैं उस दल्दल में वापस नहीं जाना चाहता मैं इजजत की सिंदगी जीना चाहता हूँ इसके बाद आए दिन हम दोनों के जगड़े होने लगे। मैं कुशल से पार पार उसके पिछली जिंदगी में वापस लॉट जाने की बात कहती थी। लेकिन उसने मेरी बात कभी नहीं मानी। फिर मेरी मुलाकात परम से हुई। परम बहुत रहिस था। हम लोग का अफेर चलने लगा। वो इंडस्टिलिस्ट है ना? महिश। वो इसके चाचा हैं। चाचा को मारना क्यों चाते थी तुम। मैं अपने चाचा के साथ काम किया करता था। लेकिन एक बार मेरी अन्बन हो गई। उसने सबसे पहले मुझे काम से निकाला। उसके बाद मुझे धंकी देने लगा। कि मुझे जाहिदात से बेदखल कर देगा। और इसलिए तुमने चाचा को मारने का प्लाइन बना दिया। सर मेरे चाचा के कई दुश्मन थे और सब उन्हें रास्ते से हटाना चाहते थे। उन्ही मैंसे किसी एक ने मुझे चाचा की मौत के बदले पांच करोर देने का वादा किया था। वारे वार। तो पांच करोर रूपियों के लालश में तुमने अपनी चाचा के दुश्मनों से हाथ मिला दिया। हाथ मिलाना पड़ा साथ, क्योंकि मेरे चाचा को मानना इतना असान नहीं था। उसके बाद मुझे रीना ने अपने पती के बारे में सब कुछ बताया। उसी वख्त मैंने सब कुछ प्लान किया था। तो पैसे के लालिश में आकर तुमने अपने ही पती को बली का पगरा बना दिया? तो क्या करती मैं? नहीं जीना चाहती थी मैं गरीबी में? कुशल और अमर का इस्तमाल करके मैं महेश को मरवा देती कुशल को इस बात के सजा भी हो जाती और फिर बचे हुए पैसे से परम और मैं अपनी सिंदे की आराम से बिताते एक तीर से दो शिकार कदे निकली थी तुम और खुद ही शिकार बन गई सुशान्त को क्यों मारा तुम लोगों है? हम आमर और कुशल को ब्लैकमेल कर रहे थे इस बात की जानकारी किसी तरह से सुशान्त को चल गई थी और उन दोनों को हम से सिर्व सुशान्त ही बचा सकता था और इसलिए तुम लोगों ने उसे ही रास्ते से हटा दिया सर मैंने एक खुशल बनकर उसे कॉल किया था और बॉलिंग एले पर मिल्ले के लू बलाए और वही मैंने उसे मार दिया परम और रिना पैसो की लालश में तुम लोगों ने सारी आदे पार कर दी सुशान का खोन कर दिया जो एक इमानदार और जाबाज आफिसर था कानून तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा तुम दोनों को तुम दोनों तो जील की सलाखों के पिछे सडोगे सडोगे पर साथ साथ वो भी सडेगा जिसने तुम्हें पांच करोड देने की लालश दी थी झालशान करें पिद्टेज स्टेरी सब्सक्तर बद्सक्राइब करें पांच करें सेंगे हैं